नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं espresso के बारे में, जो कि sharekhan कंपनी का जो एक डिस्काउंट ब्रोकिंग प्लेटफॉर्म है, जहां पे जो है बाय और सेल कर सकते हो बहुत ही कम ब्रोकरेज पे। यहाँ पे देख लो, pay only when you profit, जब आपका प्रॉफिट होगा तभी आपको ब्रोकरेज चार्ज पे करना पड़ेगा। यहाँ पे देख लें, flat R S twenty rupees per order है आपका for intraday trade across all segment, equity, F and O, currency और कमोडिटीज में। जीरो डिलीवरी ब्रोकरेज है आपको। डिलीवरी के लिए जो भी स्टॉक्स लोगे, लॉन्ग टर्म वाले जो भी स्टॉक्स लोगे, उस पर आपको कोई भी ब्रोकरेज चार्ज पे नहीं करना। ये इसका मोबाइल ऐप है, इसे बताने वाला हूँ कैसे जो है आप स्टॉक्स ऐड कर सकते हो और बाय और सेल कर सकते हो फर्स्ट टाइम। बाकी जो चार्जेस हैं पहले वो डिस्कस कर दूं आपको, वो आपके लिए आसानी होगी। यहाँ पे देख लें, अगर आपको लॉस हुआ हो तो आपको जो ब्रोकरेज चार्ज सेल ऑर्डर का पे नहीं करना। सिंपल सी बात है, आपने बाई किया, बाइंग वैल्यू है टू लाख टेन थाउजेंड का और सेलिंग वैल्यू है आपका टू लाख नाइन थाउजेंड का, वन थाउजेंड रुपीज़ का लॉस है, तो आपको जो है यहाँ पे सेलिंग ब्रोकरेज चार्ज जो है नहीं पे करना। ये जो आपका रेगुलेटरी ब्रोकरेज चार्ज है वो सारे ब्रोकर का सबका सेम होता है, क्योंकि ये टैक्सेस जो है गवर्नमेंट को और ऑर्गेनाइजेशन को जाती है। यहाँ पे देख लें, ये आपका जो है लॉस मेकिंग ब्रोकरेज वाला जो है कॉन्सेप्ट क्या है आपका, एग्जाम्पल बोलता हूँ, यहाँ पे एक्सप्लेन किया हो गया है। आप जो है एक दिन का 20 ट्रेड लेते हो और जो है 250 Trading डे है आपको एक साल में, तो आपका हो गया 5000 ट्रेड, जिसमें से आपका जो है 20 रुपीज़ पर ट्रांजेक्शन के हिसाब से आपका ब्रोकरेज बन रहा है 1 लाख रुपीज़। अगर मान के चल रहा हूँ कि आपका उसमें 40% भी Trading लॉस में है, आप जो है 10 में से 6 ट्रेड अच्छा कर रहे हो, तब भी जो है आप 20,000 रुपीज़ का ब्रोकरेज जो है सेव कर लोगे। तो ये आपके लिए जो है अच्छा है, इसको आप यूज कर सकते हो। sharekhan का प्लेटफॉर्म है, sharekhan का ट्रस्ट है, तो वो आपको जो है हेल्प करेगा। तो दोस्तों ये हो गया आपके चार्जेस के बारे में, जो भी चीज़ें हैं और आपको चार्जेस के बारे में जाननी है। यहाँ पे जो है ब्रोकरेज कैलकुलेटर है, इस पर आप क्लिक कर सकते हो। लिस्ट ऑफ चार्ज है, इस पर आप क्लिक कर दो। जैसे ही क्लिक करोगे ब्रोकरेज चार्ज आपका जीरो है, डिलीवरी में कोई भी चार्ज नहीं है। इंट्राडे करते हो तो 0.03% और 20 रुपीज़ इक्विटी में आपका है for executive whichever is lower, मतलब 0.03% और 20 रुपीज़, उसमें से जो भी कम होगा आपका वही ब्रोकरेज लगने वाला है। सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन टैक्स गवर्नमेंट का है, वो तो लेगी ही लेगी। डेरिवेटिव में भी देख लो आपको, अगर आप फ्यूचर करते हो तो 0.03% और 20 rupees whichever is lower, यहाँ पे आपको दिखेगा। ऑप्शंस में 20 रुपीज़ पर ऑर्डर है आपका, और प्रॉफिट करते हो तो लॉस मेकिंग में सेलिंग वाले में 20 रुपीज़ आपको नहीं लगने वाला। सेम केसेज है आपको करेंसी में और यहाँ पे सेम केसेज है आपको कमोडिटीज़ में। तो यहाँ पे जो है ब्रोकरेज आपको दिया गया है, सिंपल डिस्काउंट ब्रोकिंग है, प्लेटफॉर्म है, आप इसको यूज कर सकते हो। अब मैं बताने वाला हूँ कि आपको बाई सेल कैसे करना है मोबाइल ऐप के थ्रू। दोस्तों ये आपको जो espresso का मोबाइल ऐप है, जैसे ही आप ओपन करोगे ये आपको जो है डैशबोर्ड दिखाई देगा मोबाइल ऐप का। यहाँ पे आपका वॉच लिस्ट है 1 2 3 4 5। यहाँ पे आप अपने स्टॉक्स को जो है ऐड कर सकते हो। मान लो ये आपका वॉच लिस्ट है जिसमें आपका आईटीसी एडेड है। मान लो यहाँ पे आपको स्टॉक्स ऐड करना है तो यहाँ पे प्लस का साइन दिख रहा है आपको, इस प्लस के साइन के ऑप्शन पे क्लिक करो और यहाँ पे मान लो एचडीएफसी मुझे बैंक ऐड करना है तो एचडीएफसी बैंक में यहाँ पे सर्च किया, यहाँ पे आपको आ चुका है। ये आपका एनएसई है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, ये आपका बीएसई है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, दो एक्सचेंज है इंडिया में जहाँ पे रेगुलरली फ्रिक्वेंटली जो है आपको स्टॉक्स ट्रेड होते हैं वो वॉल्यूम में, तो आप कोई सा भी बाई सेल कर सकते हो। कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है कि मुझे बीएसई बाई करना है, मुझे एनएसई बाई करना है। तो मान लो मैं एनएसई बीएसई दोनों ऐड करता हूँ, डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपको जो है किसमें आपको ट्रेड करना है। मैंने यहाँ पे दोनों पे टिक कर दिया और यहाँ पे ऐड के ऑप्शन पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखो दोनों जो है वॉच लिस्ट में ऐड हो गए। मुझे अब ये जो है बार बार मुझे ऐड नहीं करना, ये मेरे वॉच लिस्ट में है। मैं वॉच लिस्ट टू पे आऊँगा तो मेरा स्टॉक्स ऑलरेडी जो है एडेड है। मुझे जो भी बाई सेल करना है मैं बाई सेल इंस्टेंटली कर सकता हूँ। यहाँ पे मैं एक और दिखा दूंगा, मान लो मुझे आईओसी ऐड करना है तो मैं यहाँ पे आईओसी यहाँ पे मैंने टाइप किया, यहाँ पे आप देख लो एनएससी बीएसई है। आपको जो भी आपको आपको एक्सचेंज में ऐड करना है कर देना और यहाँ पे ऐड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। अब जो है यहाँ से मैं आपको फंड ऐड कर कैसे करते हैं फर्स्ट टाइम वो बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे राइट हैंड साइड में देखो ये आपको दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पे देख लो फंड लिमिट जो है आपको दिख जाएगा। ऐड फंड का ऑप्शन है, ऐड फंड के ऑप्शन पे क्लिक करना। जैसे ही आप क्लिक करोगे यूपीआई है आपका, नेट बैंकिंग है आपका, एनईएफटी आरटीजीएस है, यूपीआई सबके पास होता है। अमाउंट यहाँ पुट कर देना और यहाँ पे आपका बैंक दिख रहा होगा। यहाँ पे आप किस सेगमेंट में आपको इन्वेस्ट करना है, इक्विटी वाले में, म्यूचुअल फंड वाले में। तो मेनली अगर आप Trading कर रहे हो तो इक्विटी वाले में ही होल्ड करना पैसे। यूपीआई आईडी यहाँ पुट कर देना अपना और यहाँ पे जो है फंड ट्रांसफर का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक कर देना। जैसे ही क्लिक करोगे आपको यूपीआई ऐप पे एक पेमेंट लिंक जाएगा, एक्सेप्ट करके पेमेंट कर देना, आपका फंड जो है ऐड हो जाएगा। जैसे ही आपका फंड ऐड होगा फिर से यहीं पे आना है आपको राइट हैंड साइड में ऊपर, इस पे आपको टच करना है। यहाँ पे जो भी कैश लिमिट है आपको वो दिख जाएगा। ये आपका फंड ऐड हो गया, ये आपका वॉच लिस्ट ऐड हो गया है। अब जो है बाय और सेल करना है, तो सिंपल सी बात है। मान लो मुझे आईओसी बाय करना है, मैं आईओसी पे जो है क्लिक कर रहा हूँ, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं फिर से बता दूं, मैं SEBI रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट हूँ। यहाँ पे जो भी चीज़ें बताई जा रही हैं वो सिर्फ इन्फॉर्मेटिव पर्पस के लिए है। आपको जो है मेरे बताए गए स्टॉक्स पे एक्शन नहीं लेना है, वो आपका रिस्क प्रोफाइल कैसा है उसके हिसाब से आप जो है देख लेना। यहाँ पे आईओसी है, यहाँ पे मैं बता दूं आपको ऑफर प्राइस और बिड प्राइस में डिफरेंस क्या है। ऑफर प्राइस का मतलब होता है सेलर प्राइस, सेलर किस प्राइस पे सेल करने के लिए तैयार है। बिड प्राइस का मतलब होता है बायर प्राइस, बायर किस प्राइस पे बाय करने के लिए तैयार है, कितना क्वांटिटी तैयार है और कितने बायर तैयार हैं, कितने सेलर तैयार हैं और कितने क्वांटिटी तैयार हैं, वो आपको यहाँ पे बाई सेल में दिख जाएगा। टोटल क्वांटिटी यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, बाइंग का इतना पेंडिंग है और सेलिंग का इतना पेंडिंग है। या आज का ओपन, हाई, लो और प्रीवियस डे का क्लोज आपको यहाँ दिख-, दिखने वाला है। अगर आपको प्राइस अलर्ट सेट करना है किसी पर्टिकुलर प्राइस पे तो यहाँ से आप सेट कर सकते हो। ऑप्शन चेंज जो है आप यहाँ से देख सकते हो। तो जो चीज़ें हैं यहाँ से आपको ऑलरेडी अवेलेबल है। वॉल्यूम यहाँ से दिख जाएगा आपको, परफॉर्मेंस यहाँ से दिख जाएगा आपको, आईवी यहाँ से दिख जाएगा और ग्रीक्स आपको यहाँ से दिख जाने वाला है। दोस्तों ये जो है बहुत ही अच्छा है, ग्रीक्स आपको दे रखा है यहाँ पे, थीटा गामा वेगा रो जो है वो आपको जो ग्रीक्स हैं आपको ऑप्शंस के वो दे रखे हैं। इसके रिगार्डिंग मैं डिटेल में वीडियो ले आऊँगा, उसकी आप चिंता मत करो। ये आपको जो बहुत ही अच्छा, अ, फीचर दिया हुआ है, ग्रीक्स जो है आपको यहाँ पे दिख रहा है। नहीं तो ये ग्रीक्स फाइंड करने के लिए आपको जो है आपको थोड़ा पेमेंट चार्ज पे करना पड़ेगा दूसरे सॉफ्टवेयर को। ये जो है आपको आसानी से यहाँ पे दिखा दिया है। इसका मतलब क्या है, मेजरमेंट क्या है, वो मैं आने वाले वीडियोस में आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। यहाँ से आप प्राइस अलर्ट सेट कर सकते हो, मैंने बता रखा है आपको ग्रेटर देन इक्वल टू जो प्राइस है आपको वो आप यहाँ पे पुट कर देना। आपको सेट नोटिफिकेशन क्या करना है, 52 week high, 52 week low, board meeting का है, रिजल्ट का है, कॉर्पोरेट एक्शंस का है, वो भी आप कर सकते हो कि मान लो इसका बोर्ड मीटिंग का आपको क्या रिजल्ट आया है, क्या रिजल्ट्स आपको इसके प्रॉफिट एंड लॉस क्या आए हैं, अब कॉर्पोरेट एक्शंस कब होने वाला है, ये सब भी आपको जो है फ़ायदा करेगा। ये भी आपको एक फीचर जो है बहुत अच्छा दिया गया है, खास करके espresso में, मुझे और दूसरे ब्रोकिंग हाउस में जो है दिखा नहीं है ऐसा कुछ। तो ये आप नोटिफिकेशन सेट कर सकते हो। बाकी दूसरे ब्रोकिंग हाउस में जो है सिर्फ आपको प्राइस अलर्ट रहता है, लेकिन यहाँ पे बोर्ड मीटिंग हो गया, रिजल्ट हो गया, कॉर्पोरेट एक्शंस हो गया, आपको डिलीवरी क्या करना है, ईमेल पे करना है, एसएमएस पे करना है, तो दोनों पे टिक कर देना और सेव के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। ये एक अच्छा फीचर है कि जो आप स्टॉक्स में इन्वेस्ट किए हुए हो उसका आपको पता चलता रहे कि वो कंपनी कर क्या रही है, उसके बोर्ड मेंबर्स कर क्या रहे हैं। तो ये फीचर्स जो है बहुत ही अच्छा है, इसको आप यूटिलाइज करें। इसके बाद आप चार्ट्स पे आ जाओ। चार्ट्स आप देखने के हो तो यहाँ पे देख लो चार्ट्स का जो है आपका व्यू कितना अच्छा जो है आपका ओपन हो गया है। यहाँ से जो है चार्ट्स आप देख सकते हो, जो भी चीज़ें हैं आपको, जो भी इसमें जो है आपको इंप्लीमेंटेशन करनी है, जो भी चीज़ें करनी है आप कर सकते हो और उसके हिसाब से आप एक्शन ले सकते हो बाइंग और सेलिंग का। तो ये भी जो है फीचर आपको जो है बहुत ही अच्छा दिया गया है। इसके बाद कोट्स पे आते हैं। कोट्स पे जो है आपको open high low, 52 week high, 52 week low, ask price, bid price और आपका ट्रेड क्वांटिटी कितना है दिख जाएगा, चीज़ें आपको जो है दिख जाने वाली हैं। तो सिंपल है, मार्केट डेप्थ आप यहाँ से देख सकते हो, बायर एंड सेलर का जो है वॉल्यूम कितना है, फ्यूचर्स जो है यहाँ से आप देख सकते हो। आपका जो है अक्टूबर कॉन्ट्रैक्ट, नवंबर कॉन्ट्रैक्ट और दिसंबर कॉन्ट्रैक्ट जो है किस पे ट्रेड कर रहा है, ये भी मैं अलग से वीडियो ले आऊँगा इसके रिगार्डिंग। ऑप्शन चेन मैंने बता रखा है, यहाँ से आप देख सकते हो। फंडामेंटल जो है कंपनी का यहाँ से आप देख सकते हो। फेस वैल्यू कितना है, बुक वैल्यू कितना है, तो चीजें जो है यहाँ से आप जो है चूज कर सकते हो और देख सकते हो। यहाँ पे देख लो, यहाँ पे 3 पॉइंट पे क्लिक करके अगर आपका न्यू स्टॉक है तो आप इसको वॉच लिस्ट में और स्मार्ट बास्केट में ऐड कर सकते हो। स्मार्ट बास्केट क्या है उसका मैं अलग से वीडियो जो है डिस्क्राइब कर दूंगा आपको। तो यहाँ पे देख लो आपको जो है बायर सेलर आ गया है, बाय सेल आप कर सकते हो। तो मुझे बाय करना है, मैं बाय के ऑप्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे देख लो सीएनसी है। सीएनसी का मतलब होता है कॉस्ट एंड कैरी। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है और पूरे पैसे पे करके होल्ड करना है, इस पे आपको कोई मार्जिन चार्ज, इंटरेस्ट चार्ज नहीं लगने वाला, तो पूरे पैसे आप पे कर दो और स्टॉक को जो अपने डीमेट अकाउंट में होल्ड कर लो। और उसको आप 1 डे के लिए रखना है, आपको 10 डे के लिए रखना है, 1 ईयर के लिए रखना है, 10 ईयर के लिए रखना है, वो डिपेंड करता है आपके ऊपर कि कंपनी का परफॉर्मेंस कैसा है, कंपनी का व्यू कैसा है, उसके हिसाब से आप होल्ड कर सकते हो। एमआईएस का मतलब होता है इंट्राडे। यहाँ पे आप इंट्राडे Trading कर सकते हो। यहाँ पे जो भी क्वांटिटी है, प्राइस यहाँ से आप चेक कर सकते हो, लगा सकते हो। डिस्क्लोज क्वांटिटी मतलब कितना क्वांटिटी आपको एक्सचेंज पे दिखाना है। यहाँ पे आपका एमआईएस है। एमआईएस मतलब होता है इंट्राडे। जो भी आपको इंट्राडे में Trading करनी है तो आप एमआईएस में करें कि सेम डे पोजीशन आपका स्क्वायर ऑफ हो जाएगा। एमआईएस प्लस जो एक तरह से आपका ब्रैकेट ऑर्डर है। बहुत से ब्रोकर आपको ब्रैकेट ऑर्डर प्रोवाइड नहीं करते हैं, ये आपको कर रहा है जहाँ पे आप buying price, stop loss price, trigger price एक साथ, मतलब profit booking price, selling price जो है एक साथ ही आप लगा सकते हो। मैं यहाँ पे सीएनसी में बाई करना हूँ, मुझे लॉन्ग टर्म बाई करना है। यहाँ पे आपको bid price, ask price, seller price, buy price यही दिख रहा है आपको। एनएससी, बीएसई है, जहाँ भी आपको बाई करना है वो आप चूज कर सकते हो, जहाँ भी आप कंफर्टेबल हो। आपको एनएसई बाई करना है, बीएसई बाई करना है, देख लो सबसे बेस्ट प्राइस कहाँ मिल रहा है, वहाँ से आप बाई कर सकते हो। कोई दिक्कत नहीं है सर मैं एनएसई बाई करूँ, बीएसई बाई करूँ, आपको बाई करना है, सेल करना है, यहीं से जो है आप बाइंग सेलिंग जो है ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। तो मुझे बाइंग करना है और मुझे सीएनसी में बाई करना है, मुझे लॉन्ग टर्म के लिए बाई करना है। क्वांटिटी जो भी आपको पुट करना है पुट कर देना, मैं जो भी है वो दिखा रहा हूँ आपको, जो भी क्वांटिटी आप कंफर्टेबल हो वो आप पुट कर देना। यहाँ देखो ब्रैकेट ऑर्डर है तो मुझे ब्रैकेट ऑर्डर नहीं करना है, यहाँ मुझे stop loss price, profit booking price और स्टॉप लॉस लिमिट प्राइस फिलहाल पुट नहीं करना है। मैं नॉर्मल पे क्लिक कर रहा हूँ, नॉर्मल मतलब ये आपको जो है लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करेगा। अवेलेबल फंड आपको यहाँ दिख जाएगा, यहाँ पे आपको दिख गया कितना मार्जिन आपको रिक्वायर्ड होने वाला है, चीजें आप समझ गए सब कुछ। यहाँ पे जो है लिमिट है, लिमिट का मतलब आपका एक कोई पर्टिकुलर प्राइस है, मान लो 68.90 चल रहा है, नहीं सर जी मुझे 68.50 पे बाई करना है, तो आप 68.50 का ऑर्डर लगा के प्लेस ऑर्डर कर सकते हो और ये छोड़ सकते हो। अगर मान लो पूरे दिन में 68.50 आया तो आपका ऑर्डर बाय हो जाएगा, नहीं तो कैंसिल हो जाएगा। नेक्स्ट डे आपको फिर से बाय करना है। सर मुझे मार्केट में बाय करना है, मतलब मुझे चीज़ें सही लग रही है, मैं लॉन्ग टर्म होल्ड कर सकता हूँ, तो मुझे मार्केट में बाय करना है। मार्केट मैंने क्लिक कर दिया और यहाँ पे प्लेस ऑर्डर का ऑप्शन है, मैं प्लेस ऑर्डर के ऑप्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। जैसे मैंने क्लिक किया, order has been submitted successfully. आपका ऑर्डर बुक यहाँ से देख सकते हो, इस पर आप क्लिक करो। जैसे ही क्लिक करोगे आपका फाइव क्वान्टिटी जो है फुल्ली एग्जीक्यूट हो चुका है। आपका पेंडिंग ऑर्डर कोई होगा, लिमिट ऑर्डर आपने लगाया होगा तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। जो ऑर्डर अभी तक एग्जीक्यूट नहीं हुआ है, फुल्ली एग्जीक्यूटेड मतलब जो ऑर्डर पूरा एग्जीक्यूट हो चुका है वो आपको यहाँ दिख जाएगा। जो ऑर्डर रिजेक्ट हो गया है, कि मान लो कोई ऑर्डर रिजेक्ट हो जाते हैं, आपको मान लो अपने जो आपका अपर सर्किट है, लोअर सर्किट है, उससे ऊपर का प्राइस आपने पुट कर दिया, नीचे का प्राइस पुट कर दिया, तो ऑर्डर आपका रिजेक्ट हो जाएगा, तो वो ऑर्डर यहाँ आपको दिख जाएगा। अदर्स में जो भी होंगे यहाँ आपको दिख जाने वाले हैं। पोजीशंस में देख लो, जो भी आप इंट्राडे करते हो, जो भी उसका प्रॉफिट एंड लॉस होता है, पोजीशंस में आपको एम टू एम दिखता रहेगा कि क्या प्रॉफिट हो रहा है, क्या लॉस हो रहा है। तो यहाँ पे अगर प्रॉफिट दिखे और आपको एग्जिट करना है तो इस पर आप क्लिक करना और यहाँ पे देख लो आपको जो है स्क्वायर ऑफ का ऑप्शन आ रहा है, square of NSE, square of BSE. कोशिश करना जिस पे आपने बाई किया है, जिस एक्सचेंज पे बाई किया है, उसी एक्सचेंज पे आप स्क्वायर ऑफ करो, ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। सेम डे के लिए जो है कोशिश करना जिस एक्सचेंज पे बाई किया उसी एक्सचेंज पे आप स्क्वायर ऑफ कर दो। एनएसई बाई किया तो एनएसई स्क्वायर ऑफ कर दो और बीएसई बाई किया तो बीएसई स्क्वायर ऑफ कर दो। सिंपल सी बात है, ये मैंने बता दिया है। होल्डिंग्स में जो भी आपके लॉन्ग टर्म वाले स्टॉक्स होंगे वो दिख जाएंगे आपको कि जो आपने बाई किए हैं और जो आपके होल्डिंग्स में हैं, मतलब लॉन्ग टर्म वाले हैं। मेरा आईटीसी यहाँ दिख रहा होगा आपको, तो जो भी स्टॉक्स हैं आपके लॉन्ग टर्म वाले वो आपको होल्डिंग्स में दिखने वाले हैं। लिमिट में जो है आपका कैश बैलेंस कितना है, कितना आपने मार्जिन यूटिलाइज किया है, today M to M profit and loss क्या हो रहा है वो दिख जाएगा। ये mainly future and option, currency, commodities वाले प्रोडक्ट में दिखता है। और आपको कितना पैसे मेंटेन करने हैं, अगर लॉस हो रहा है तो सेम डे के लिए, नहीं तो आपको एक्स्ट्रा चार्ज अलग लगने लगने वाला है। इसका मैं भी अलग से वीडियो ले आऊँगा। और today booked profit and loss कितना है वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। ऐड फंड यहाँ से कर सकते हो, विड्रॉ भी आप यहाँ से कर सकते हो। तो ऑर्डर मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर रखा है आपको, चीज़ें जो है ऑलरेडी एक्सप्लेन कर रखी हैं। यहाँ से आप वॉच लिस्ट पे देख सकते हो कि जो भी आपने स्टॉक्स ऐड कर रखे हैं वॉच लिस्ट में, वहाँ से आप सर्च कर सकते हो। फंड ट्रांसफर यहाँ से भी कर सकते हो आप। प्लेज करना है आपको तो यहाँ से भी कर सकते हो। यहाँ पे, यहाँ पे आप ओके पे क्लिक करो, जैसे ही क्लिक करोगे आपको आईटीसी जो है ऑलरेडी दिखा रहा है आपको।
हेयर कट 80 का है, मतलब जो अमाउंट है आपका उसका 80% जो है आपको पैसे मिल जाएंगे, 20% नहीं मिलने वाला, ये सेफ्टी रीजन की वजह से होता है। तो यहाँ पे आप क्लिक कर देना, जो भी स्टॉक्स होंगे यहाँ पे आप क्लिक कर देना और प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। तो जो भी होगा सीडीएसएल का डीपीआईडी आपको यहाँ दिख रहा होगा, तो जो भी होगा आप जो है 80% पैसे जो है मार्जिन के लिए ले सकते हो। तो डीपी टू प्लेज है आपको, यहाँ से आप कर सकते हो। मैं इसके रिगार्डिंग अलग से वीडियो ले आऊँगा, तो ऐसे करके आप स्टॉक प्लेज कर सकते हो यहाँ से भी, समझ गए। अब जो मैं फिर से आता हूँ, जो चीज़ें हैं आपको रिपोर्ट में आपको जो भी चीज़ें देखनी है, ऑर्डर देखना है, पोजीशंस देखने हैं, होल्डिंग देखना है, लिमिट देखना है, end of the day report देखना है आपको, ट्रेड देखना है, यहाँ से आप चेक कर सकते हो। पोर्टफोलियो में जो भी होगा आपका profit and loss, investment amount कितना है, टोटल प्रॉफिट एंड लॉस कितना है आपका, और अनरियलाइज्ड प्रॉफिट एंड लॉस कितना है। अनरियलाइज्ड प्रॉफिट एंड लॉस का मतलब होता है जो प्रॉफिट एंड लॉस आपने बुक नहीं किया है, मतलब वो चल रहा है, जो आपने बुक कर ले लोगे उसको बोलेंगे रियलाइज्ड प्रॉफिट एंड लॉस। मतलब जो प्रॉफिट एंड लॉस आप बुक कर लोगे, चाहे प्रॉफिट हो या लॉस हो, वो चला आएगा आपको रियलाइज्ड प्रॉफिट एंड लॉस में। जो प्रॉफिट एंड लॉस आप नहीं बुक करोगे, मतलब वो आपके पोर्टफोलियो में पड़ा हुआ है, पोजीशन में पड़ा हुआ है, वो आपको दिखेगा अनरियलाइज्ड प्रॉफिट एंड लॉस में। समझ गए कॉन्सेप्ट। यहाँ से आप ई अप्लाई कर सकते हो, आईपीओ, ओएफएस बॉन्ड्स, आपको चीज़ें अच्छी मिली हुई हैं, जो भी बीकाजी फूड इंटरनेशनल है आपका वो अप्लाई कर सकते हो, ग्लोबल हेल्थ है आपका वो अप्लाई कर सकते हो। तो चीज़ें यहाँ पे आपको दिख रही हैं, यहाँ पे जो है अप्लाई कर दो, ज़्यादा सही रहेगा। फिर मैं यहाँ पे आ रहा हूँ आपको, इसके बाद जो है आपको टूल्स का ऑप्शन अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हो, प्राइस अलर्ट सेट कर सकते हो, ऑप्शन चेन देख सकते हो, स्मार्ट बास्केट ऑर्डर है यहाँ पे आपको, ये आप लगा सकते हो। इसके रिगार्डिंग जो भी चीज़ें होंगी मैं आपको अलग से जो है वीडियो लाता रहूँगा, यहाँ बताऊँगा तो कम से कम हाफ एन आवर का वीडियो हो जाएगा, आपको भी मज़ा नहीं आने वाला देखने में, और चीज़ें जो है स्किप कर दोगे आप। तो चीज़ें मैं शॉर्ट में बता दे रहा हूँ, बाकी जो है वीडियो ले आऊँगा मैं। अदर्स में जो है आपको रेट कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, फॉलो कर सकते हो। यहाँ पे नोटिफिकेशंस में आपको जो भी चीज़ें हैं मिलती रहेंगी, आप एक बार चेक कर लेना। यहाँ से आप C D S L T pin generate कर सकते हो, सेट कर सकते हो, और यहाँ से रेफर अर्न है, यहाँ पे रेफर अर्न करके जो है पैसे भी अर्न कर सकते हो। अकाउंट ओपनिंग का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में है वहाँ से ओपन कर सकते हो। ऑलरेडी मैंने एक्सप्लेन कर रखा है सब कुछ, चीज़ें ऑलरेडी एक्सप्लेन कर रखी हैं। आप जो है अकाउंट ओपन करें और Trading और Investment करना स्टार्ट करें, जो भी आप प्रेफर करते हो। दोस्तों मैं आशा करता हूँ वीडियो जो अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।